मेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम अपने ईवीएस की तैयारी करेंगे, यानी कि EVS NCERT की तैयारी कर रहे हैं। और आप सभी को पता होगा कि ईवीएस में एनसीईआरटी का रोल पंद्रह नंबर का, यानी कि पंद्रह आपके एनसीईआरटी की यानी कि बुक से आते हैं और पंद्रह आपके पेडागोजी से क्वेश्चन आपको मिलते हैं। तो सबसे पहले हम कर रहे हैं कवर अपनी एनसीईआरटी सारी, और कुछ टाइम में आपको पेडागोजी भी समझे आ जाएगी, यानी कि पेडागोजी की क्लास भी शुरू हो जाएगी, क्योंकि अभी इसलिए क्लास नहीं चल रही है आपकी प्रॉपर या फिर एक तरह से पेडागोजी की, क्योंकि अभी जो यूजीसी वाले बच्चे हैं वो भी कहीं ना कहीं CTET में बैठने वाले स्टूडेंट होते हैं और CTET में बैठने वाले स्टूडेंट होते हैं, तो वो अभी यूजीसी की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरी बात हुई है तो उनका कहना है कि सर हमें थोड़ा सा इस तरह से आप बनाइए वीडियो कि हमारा भी थोड़ा उसमें अनरोल हो सके, तो इसलिए अभी कहीं ना कहीं एनसीईआरटी क्लास हो रही है और एनसीईआरटी में चैप्टर वाइज आपको चैप्टर वाइज, चाहे वो एक मिनट की वीडियो बने चाहे दस मिनट की वीडियो बने, पर एक दिन यानी एक वीडियो में आपको एक चैप्टर मिलेगा और आपको ये प्लेलिस्ट में ज़रूर मिल जाएगी। तो हमने कल देख लिए थे, हमने पहला चैप्टर एंड दूसरा चैप्टर देख लिया था। अब चलते हैं आज हम तीसरे चैप्टर पर, यानी कि पहला चैप्टर आपने देख लिया डाल डाल पर ताल ताल पर और पौधों की आरी के ऊपर देख लिया था। अब देखते हैं पार्ट तीन। पार्ट तीन क्या कह रहा है, पानी रे पानी। <clears throat> आज तीसरे चैप्टर में क्या कह रहा है, पानी रे पानी, पानी रे पानी में क्या है, पानी के स्रोत। पानी के स्रोत कौन कौन से होते हैं, और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, और खासकर यूपी टेट में तो इस तरह के क्वेश्चन या फिर स्टेट टेटों में तो इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलते हैं कि निम्नलिखित में से पानी का स्रोत कौन सा नहीं है, ये पूछते हैं, या निम्नलिखित में से पानी के स्रोतों में से प्राप्त इस तरह के खासकर नहीं है वाला ज़्यादा क्वेश्चन मिलता है, तो आपको पता होना चाहिए पानी के स्रोत कौन कौन से हैं। झील है, इस चैप्टर में बताया गया झील है, कुएं हैं, तालाब है, झरना है, नदी है, नहर है, ट्यूबवेल है और नल व नलकूप है। नलकूप आपको क्या पता होगा, यानी कि हैंड पंप है एक तरह से, नलकूप, नलकूप यानी ट्यूबवेल आपको सबको पता है। ट्यूबवेल एक तरह का यह जिससे क्या है खेतों को सिंचाई दी जाती है और कहीं ना कहीं जो कुएं से अटैच होते हैं और उसमें क्या होता है, उसमें एक तरह से ट्यूबवेल का काम होता है। जैसे आप ये मान के चलिए कुआं है, उसी में कहीं ना कहीं पाई जैसे आप नल लगाते हो उसी तरह के ट्यूबवेल के फॉर्म में वो रेफर करता है और उसमें सारा कैसे सारा सिस्टम जो कुआं होता है उसके अंदर रखा जाता है, उसकी मोटर और ये सब चीज़ें, और कहीं ना कहीं वो जो उस, आ, उसकी जो एक तरह से पाइप होता है वो बाहर आता है। और ये जो यहाँ पर एक ऐसा होता है बॉक्स टाइप का, जिसे एक तरह से बहुत सारी अलग अलग भाषाओं में जैसे होदी कहते हैं, बहुत सारी अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग होता है। तो यहाँ से उसका पानी निकल के खेतों में जाता है, तो वही वो ट्यूबवेल होती है। और बहुत सारे बच्चे जो ये मान के चलिए दिल्ली एनसीआर इस तरफ के एरिया के होंगे तो कहीं ना कहीं नहाए भी होंगे इस सब में, ठीक है। तो ये था आज का आपका टॉपिक, यानी ठीक है, तो ये था आज का टॉपिक, यानी कि आज का चैप्टर था पानी रे पानी में आपको ये इसकी समरी मिलेगी, ठीक है बच्चों। चलिए आशा करता हूँ वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.